हलो भीवार्ज वेलकम तू माइड़ी चैनल फ्रेंड्स स्टेट बांक ओफ इंडिया इंडिया की नमबर वन पब्लिक बैंक और यहाँ पर आपने इन्वेस्ट करके रखा है तो आपको क्या करना चाहिए देखे व्रेंड्स कुछ बात यहाँ पर आपको समझना होगा वो अ स्टॉक लगबग 200 पॉइंट समझ सकते हैं आधे से ज्यादा यहाँ पर गिराबट हो चुके हैं कॉंप्लेट हो चुके हैं लेकिन फ्रेंड्स अभी जो माहौल चल रहा है यहाँ पर बैंकिंग और फाइनल्स यहाँ जो स्टॉक्स है वो बहुत ज्यादा बूरी तरह से पीट रहे हैं तो आपको यह देखकर घबराना नहीं है कि भाई बैंकिंग सक्टर तो बहुत ज्यादा पीट रहे हैं क्या मैं स्टॉक बेज कर निकल जाओ तो यह गलती मत करना कब बेच रहा है आपको SBI को कब बेच ना है वो लेवल है फ्रेंड्स 155 155 का लेवल अगर यहाँ पर तूटता है तो आप SBI को बेच कर निकल सकते हैं टेंपोररी बेसिस के उपर और अगर बात करें तो 155 का जो इसका एक सपोर्ट है इस सपोर्ट का सहारा लेकर स्टॉक ने इस सपोर्ट का सहारा लेकर स्टॉक ने लगभग दो बार बड़े रिटन दिये हैं 152 ये दो सपोर्ट समझ लेजिए आप 1500 का सपोर्ट 1500 राउंड फिगर में बता दाओ 1500 1500 का सपोर्ट लेकर स्टॉक ने बहुत बार अच्छा रिटन दिया है तो आपको इस गिरावट में ये जो करोना भारस के वज़े से जो गिरावट हुआ है मार्केट में तो इस प्लोस है 150 जब भी SBI में जब भी देड़सो का लेबल टूटे तो आपको SBI से टेंपररी बेसिस के उपर निकल जाना चाहिए ये बात आप अपने दिल को समझा दीजिए कि देड़सो टूटा तो मैं निकल जाऊंगा उससे पहले आपको नहीं निकलना और आपको खरिद करना है तो यह जो लेबल है 176 यह एक मूँ में पानी आने वाला जैसा एक सिच्वेसन होता ना किसी अच्छे स्टॉक के वारे में तो यह ओ ऐसा एक सिच्वेसन पर SBI अभी ट्रेड कर रहा है तो आपको SBI को 176 में एक बार में पूरा नहीं खरिदना आपको अगर आप य खरिदने के जितना पैसा आपके पास है तो आप इसको पाँच बार में पाँच किश्टों में आप यहाँ पर SBI में खरिदारी कीजिए आपका खरिदारी करने का जो बेश्ट लेबल है फ्रेंड्स वो है लगबग मैं जो जितना समझता हूं फ्रेंड्स वो देड़सों क आसपास देर्सों के आसपास जब आए तब आपको long term के लिए SBI को खरीदना है देर्सों के आसपास जब ये आए तो आपको long term के लिए सब्दों के उपर गौर कीजिए मैं short term की बात यहाँ पर नहीं कर रहा हूं मैं long term की बात कर रहा हूं यहाँ पर SBI में अगर आप invest करना चाहते तो सबसे पहले आपका नजरिया होना चाहिए कम से कम पाँच साल अगर पाँच साल आपके पास stock को देने जितना नहीं है तो SBI को आप avoid कर दीजे completely avoid कीजे क्योंकि friends SBI अभी जहाँ पर है यहाँ पर से stock को इसका जो high है वो high breach करने में कम से कम यहाँ पर एक साल के आसपस लग जाएगा क्योंकि friends माहौल बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है आपको यहाँ पर खरीदरी करके रखना है long term के लिए तो long term के लिए मैं ये video बना रहा हूँ वीडियो अगर आप देखने तो friends बेकार में आपने इतना बक्त जाया किया long term के लिए SBI अभी बहुत अच्छे लेवल पर है मैं बार बार यही कहता हूँ पर लॉंग टरम के लिए इस गिराबट में portfolio बनाई है और portfolio में जो banking sector में से सरकारी बैंकों में से जो बैंक मैं recommend करता हूँ आपको खरीदरी करने के लिए नहीं इस देखने के लिये अपने आप से पूछिए कि ये stock आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं मेरे जैसे लोगों के बात सुनकर या पर TV में जो बताते हैं उनका बात सुनकर किसी के भी कोई भी बात सुनकर यहाँ पर आपको stock buy नहीं करना क्योंकि friends समझ लेजी एक बात आपने किसी के बात सुनकर आपने invest कर दिया और loss हो गया तो आप उसको क्या blame करेंगे कि भाई मैंने तुझको बोला कि तुझको ये buy कर ले तुने buy कर लिया ऐसा नहीं होता मैं आपको सला देता हूँ आप SBI को इस लेबल पर देखिए और हाँ इनपीए का जो इनपीए है उसको देखकर घबराने की ज़रूरत नहीं बड़ा bank है एनपीए भी बड़ा होगा लेकिन यहाँ पर आपको अच्छा return मिलेगा ऐसा मुझे लगता है बाकी आप मुझे से disagree भी कर सकते है मुझे लगता है SBI आपको यहाँ पर अच्छा पैसा बना के देगी 100% तो नहीं यहाँ पर 90% मुझे लगता है SBI आपको पैसा बना के देगी और आपका जो investment का time होना चाहिए वो है लगवग 5 साल 5 साल आपको SBI को देना होगा 5 साल में आपका profit बहुत अच्छा profit बनेगा तो यह आप समझ कर रख लीजिए 5 साल में SBI आपको अरे भाई SBI यहाँ से अगर गिरता है गिरते गिरते SBI मैकसिमम तो मैकसिमम यहाँ से गिरने की संभावना जो है फ्रेंस वो मुझे इस लेवेल पर जो लगते है SBI यहाँ से लगवग 96 तक जा सकता है 96 लेवेल को समझ नीचे और नहीं जाएगा बहुत दिन नीचे आ गया लेकिन मुझे जो लगता है SBI में अगर गिराबट का यह सिलसिला चलता रहा तो 96 तक यह जाएगा मैकसिमम तो मैकसिमम वासे इसमें बाउंस बैक की संभावना पूरी तरह से बनती है चार्ट के ऊपर तो फ्रेंस पर आ जाए लेकिन यहाँ पर से 96 तक जाने की संभावना बहुत कम है समझ लेजिए ना के बरावर तो असंभाव नहीं है फ्रेंस जा भी सकता है और अगर आपको खरी दारे करना है फ्रेंस तो किस्तों में यहाँ पर खरी दारे सुरू कीजिए क्योंकि हो सकता है SBI में ब सब्सक्राइब सायद उतना पैसा बना करना दे जितना आपको पांच तताल में देगी तो अगर आपको बात करें कंपनी के फंडमेंटल की तो अब यहाँ पर स्मार्ट बाइंग सुरू करनी चाहिए अगर हम लोग बात करें deliverable quantity तो लगबग 30% के आसपस यहाँ पर deliverable quantity उठती है तो अच्छी deliverable quantity इसको तो मैं नहीं बताऊंगा लेकिन एक ठिक टक deliverable quantity एक सरकारी कंपनी में मतलब उठती है तो डरने वाली कोई बात नहीं है यहाँ और बात करें अगर हम लोग सेर होलिंग रखी है यहाँ पर और जो सबसे अच्छी वात है mutual fund mutual fund SBI के ऊपर अपना भरोसा दिखा रहे है यहाँ पर अपना जो श्टेक है वो सितंबर 2019 से लेकर डिसंबर 2019 तक का जो time period होता हुआ पर इन्होंने अपना श्टेक बढ़ाया है और लगबग 14% के आसपस mutual fund के पास मैं मेरे बोलने से आपको SBI करने की सला कभी नहीं दूँगा आपको इसको देखना होगा आपको पूरी तरह से एक brief analyze SBI को आपको करना होगा उसके बाद अगर आपको लगे कि भाई SBI मुझे बाई करना चाहिए तो ही बाई कीजे कि मैं नहीं चाहता आप मेरे बोलने से ज स्मार्ट बाइंग करनी है यहाँ पर आपको किष्टों में अगर आपके पास mutual fund का SIP है तो SIP में जैसे हर महेने आपके एकाउंट से पैसे करते हैं उसी तरह यहाँ पर महेने की बात मैं नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर जब भी यहाँ गिराबट दिखे बाई-on-diff के strategy यह और अब आपने ज्यादा प्राइस पर आपको बख्त देना होगा क्योंकि अगर आप पैसा बननाना की जो उम्मीद है वह उम्मीद पर खड़ा और नहीं उतर पाएगा तो आपको वक्त देना होगा कम से कम 5 साल का बक्त आप दीजिए आपका पैसा बनेगा फ्रेंस यह वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं बना रहो फ्रेंस वीडियो यहीं पर खडम करता हो अगर वीडियो आपको थोड़ा से भी काम कर लगा तो एक लाइक करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना क्य थांक्यू